पुरप्रधानमंत्री राजीव गांधी की शनिवार को 31 स्वी पुणियतिती बनाई जा रही है। देश भर में उन्हें शर्धानजली दी जा रही है। सीमजैराम ठाकुर ने सदभावना चौक छोटा शिमला में उन्हें शर्धानजली दी तो कॉंग्रेस कारियले राजी भवन में शर्धानजली कारिकरम रखा गया। जिसमें कॉंग्रेस के तमाम बड़े नेता नदारद दिखे। हवाला दिया जा रहा है कि कॉंग्रेस के वरिष्ट नेतागर्ण हमीरपूर के बरसर में पब्लिक मिटिंग में व्यस्त है। कुईटर को भारत में लाने की बात करते थे तो कहा जाता था कि इससे लोगों के रोजगार चले जाएंगे। आज हर व्यक्ति के जिम में मोबाइल है, पंचायती राज एक्ट 73 और 74 को लागू करने में उनका योगदान रहा। आज प्राजीव गंदी जी की पुन्यति थी के अपसर पर कॉंग्रेस कारेले में एक शद्दा सुमान एक हमने पुषपांजरीस सामरों का योजन किया था। राजीव गंदी को याद करते हुए एक जो आज उनको कंप्यूटर में की रूप में याद किया जाता है। जो एकिसवी स्ताबदी का बहुत अडवांस सोच करके चलते थे। उनको जो पंचायतिराज एक्ट है। 73rd और 74th Amendment वो राजीव गंदी ने इंप्लिमेंट करवाया था। आज हमारे देश में हर आदमी के पास जिम्में मोबाईल है। वो राजीव गंदी की सोच थी। आज जो सत्ता में बैठे लोग हैं। वो इस चीज का मजाक उड़ाते थे कि कंप्यूटर में आएगा तो लोगर्जगार खतम हो जाएगा। एक सोच थी। लोगसभा में विरूद किया गया। रज्यसभा में विरूद किया गया। जब राजीव गंदी ने इस योजना को लाने की बात की कि कंप्यूटर की मुझे कंप्यूटर लेना है। लेकिन उसका विरूद किया गया आज देश में ना के बल देश में बलकि विदेश में भी भारत का नाम के इंपूर्टर के में बहुत उंचे लेवल पर है और आज इस महान देता को हम याद कर रहे हैं कुछ शदा सुमन क्या वैसा है आज हमारे बड़े कारेकरम है पब्लिक सबको लगी हुई है उसी साफ से हमने अपना कारेकरम अपना आयूजन किया है आज यहां पर जैसे सुबा नगर निगम का कारेकरम था चोटा शिम्ला में हमने ग्यापन के माद्यम से मुख्यमंतिर जी को वहां पर शिम्ला से संबंदित जो मांगे हैं जो बहुत जोलंत शिम्ला के उसको लेकर कि विग्यापन दिया था राजीव गंदी चौक पर सद्भावना चौक है चोटा शिम्ला का मुख्यमंतिर वहां आते हैं तो हम लोग वहां पर भी गे थे उसके बाद